हलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अयोध्यया का railway station कैसा होगा project जो pipeline पर है मतलब project जो बनाने वाल वह कैसा होगा मॉप्लग्स करेंगे तो देखिए यह जो पिक्चर एक एक आर्टेस्ट ने बनाया है तो इसमें कनेक्टिविटी रहेगा जिससे एक्सपीडिटिंग होगा कंस्ट्रक्शन अप एरपोर्ट देट उसमें उस एरपोर्ट का नाम रखा जाएगा त्सकार एक सासाथ यह पर एक आधिया स्टेशन भी होगा नीचनल हाइवेः 30 के साथ यहां पर उनकेक्ट कर दिया जाएगा जो कि आजमगर से बहरीज तक करनेक्ट करता है उसको उसमें आधिया को जो कनेक्ट करनेक्ट गएगा स्री रायम का स्टेच्यू, 251 मीटर हाई होगा, और यहां पे तुलसी समारक ववन का मोडनेशन किया जाएगा, जिसमें 17 क्रोर रुपया खर्च होगे, एक राम कथा पार्क बनेगा, उसका एकस्पांसन होगा, जो 3 क्रोर रुपया में खर्चा होगा, उसके साथ लाइटिन होगा, लाइटिंग होगा, रहनुमान गरी का, तसरत महल का और कानक भवन का, उसके साथ यहां पे जानकी मंदीर दिगंबर अखारा और राजदवार मंदीर का भी रिनोवेशन होगा, 4 क्रोर उसमें खर्चा होगा, और वहां पे एक जो रोड जाता है, वहां से सर्यू घ दसरत स्टेड मेडिकाल कॉलेज एक निर्मान किया जाएगा, और अन्गोइंग प्रजेट के बारे में बात करेंगा, तो 350 क्रोड का अन्गोइंग प्रजेट वहां पे चल रहे हैं, लाइक कुईन हो मेमोरियल पार्क, डेवलोमेंट अब रामयान सर्केट, रिनोवेशन रामलीला सेंटर भी वहां पे बनाया जाएंगे, तो यह सब डिफरेंट प्रोजेक्स इन पाइपलाइन है, ऐसा ही इपरेंट इमन टॉपिक को में लग डिफरेंट वीडियो में डिसकस करेंगे, तो अगर ने चनल को सब्सक्राइब नहीं क्याएब चनल को कर दीजे, तो ऐसे वीडियो आपको रोज मिलते रहेंगे, टेवर फर दे नेक्स्ट पार्ट, ठेंकियो